दोस्तों, Muscle Fiber दो टाइप के होते हैं, टाइप वन एंड टाइप टू, जिसे red muscle fibre and white muscle fibre भी कहते हैं। अब बात करते हैं इन दोनों में अंतर क्या होता है। टाइप वन Muscle Fiber में मायोग्लोबिन ज़्यादा मात्रा में होता है, जबकि टाइप टू में यह कम मात्रा में होता है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि मायोग्लोबिन एक रेड कलर का प्रोटीन होता है जो अपने अंदर ऑक्सीजन को होल्ड करता है। ज़्यादा मायोग्लोबिन होने के कारण यह Muscle Fiber रेड दिखाई देता है, इसलिए इसे रेड Muscle Fiber भी कहते हैं। वही टाइप टू Muscle Fiber में मायोग्लोबिन कम होता है, इसके बाद कारण यह हल्का लाल या सफ़ेद दिखाई देता है, इसलिए इसे वाइट Muscle Fiber भी कहते हैं। टाइप वन में माइटोकॉन्ड्रिया ज़्यादा होते हैं और टाइप टू में माइटोकॉन्ड्रिया कम मात्रा में होते हैं। माइटोकॉन्ड्रिया जिसे पावर ऑफ द सेल भी कहते हैं। टाइप वन में ब्लड कैपिलरीज ज़्यादा होती है और टाइप टू में ब्लड कैपिलरीज कम होती है। टाइप वन में साइकोप्लाज्मिक रेटिकुलम कम मात्रा में होते हैं और टाइप टू में साइकोप्लाज्मिक रेटिकुलम ज़्यादा मात्रा में होते हैं। सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम हमारी सेल में एक नेटवर्क लाइक स्ट्रक्चर होता है जिसे के अंदर कैल्शियम आयन होते हैं और बिना कैल्शियम आयन के मसल कॉन्ट्रैक्शन होना पॉसिबल ही नहीं है। टाइप वन में सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम कम होने के कारण इसका रेट ऑफ कॉन्ट्रैक्शन स्लो होता है, जिसे इसे slow twitch muscle fiber भी कहते हैं। वहीं टाइप टू में सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम ज़्यादा होते हैं, जिसके कारण इसका रेट ऑफ कॉन्ट्रैक्शन ज़्यादा होता है या फास्ट होता है, इसलिए इसे fast twitch muscle fiber भी कहते हैं। Slow twitch muscle fibre fatigue को लंबे समय तक सह सकते हैं और fast twitch muscle fibre fatigue को लंबे समय तक सह नहीं सकते। Slow twitch muscle fibre mainly long distance runner या मैराथन रनर में होते हैं, वहीं fast twitch muscle fibre sprinter या जंपर में होते हैं। अगर आपको जानकारी पसंद आई तो वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, सेव करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। जय हिंद।